नमस्कार दोस्तों, Technical Analysis में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Homing Pigeon के विषय में विस्तार से बताऊंगा। Homing Pigeon candle stick का ही एक पैटर्न है। Homing Pigeon का नाम जापान के लोगों ने एक घर लौटते हुए कबूतर के ऊपर रखा है। Homing pigeon bullish candlestick pattern है, या कहें कि यह तेजी को प्रदर्शित करने वाला candlestick pattern है। इसका मतलब यह है कि यह वस्तु में मंदी का समय समाप्त हो गया है और अब तेजी की शुरुआत होने वाली है। Homing pigeon candlestick pattern दो कैंडल से मिलकर बनता है। आप इसे वीडियो में देख सकते हैं। Homing pigeon candlestick pattern में पहली candle long bearish candlestick होती है, या कहें कि यह लंबी मंदी की कैंडल होती है। यह लाल रंग की होती है। दूसरी candle small bearish candlestick होती है, या कहें कि यह छोटी मंदी की कैंडल होती है। यह भी लाल रंग की होती है। Homing pigeon candlestick pattern हमेशा चार्ट में लंबी गिरावट के बाद बनता है, या कहें कि चार्ट के बॉटम पर बनता है। इसके अलावा जब यह candlestick pattern chart के बीच में बनता है तब भी यह अच्छा परिणाम दे देता है। मतलब कि यह candlestick pattern chart के बीच में भी बन सकता है। इस candlestick pattern के बनने के बाद बाजार में मंदी की संभावना खत्म हो जाती है। कंफर्मेशन मिलने के बाद खरीदी करने से फायदा जरूर होगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि homing pigeon candlestick pattern कैसे बनता है और इसके बनने में किन-किन बातों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है।
Homing pigeon candlestick pattern में जो पहली कैंडल होती है वह लॉन्ग बेरिश कैंडल स्टिक होना चाहिए, या कहें कि लंबी मंदी की कैंडल होना चाहिए। इसके बाद जो दूसरी कैंडल है वह पहली कैंडल के मध्य भाग के पास या उससे ऊपर जाकर खुलना चाहिए, या कहें कि जोरदार तेजी के साथ खुलना चाहिए और पहली कैंडल के बीच में ही ट्रेड करना चाहिए। इसके बाद जब यह कैंडल क्लोज हो उस समय यह कैंडल पहली कैंडल के क्लोज प्राइस के बराबर या उससे ऊपर जाकर बंद होना चाहिए। अगर सीधे शब्दों में कहें तो दूसरी कैंडल पूर्ण रूप से पहली कैंडल की जो बॉडी है उसके बीच में ही होना चाहिए। यह दूसरी कैंडल अगर बिल्कुल छोटी सी हो तो यह कैंडल स्टिक पैटर्न बहुत अच्छी तरह से काम करेगा। इस कैंडल स्टिक पैटर्न में सबसे महत्वपूर्ण ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो दूसरी कैंडल है वह पूर्ण रूप से पहली कैंडल के ओपन प्राइस और क्लोज प्राइस के बीच में ही होना चाहिए। यह दूसरी candle small bearish candlestick होना चाहिए, या कहें कि छोटी मंदी की कैंडल होना चाहिए। Homing pigeon candlestick pattern में वॉल्यूम का भी बहुत अधिक महत्व होता है। Homing pigeon candlestick pattern में जो पहली कैंडल का वॉल्यूम होता है उससे अधिक वॉल्यूम दूसरी कैंडल में होना चाहिए, या कहें कि homing pigeon candlestick pattern की दोनों कैंडल का वॉल्यूम बढ़ते हुए क्रम में होना चाहिए। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी देखा गया है कि वॉल्यूम अगर घटते हुए क्रम में हो तो भी homing pigeon candlestick pattern अच्छा परिणाम दे देता है, मतलब कि बाजार में अच्छी तेजी आ जाती है। इसके साथ ही मैं आपको यह भी बता दूं कि Homing Pigeon candlestick pattern में जो पहली कैंडल है वह बेरिश Marubozu कैंडल स्टिक भी हो सकती है। Marubozu कैंडल स्टिक के विषय में मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर यह वीडियो देख सकते हैं।
Homing pigeon candlestick pattern आपको चार्ट में दो प्रकार से दिखाई दे सकता है। यह दोनों प्रकार आप वीडियो में देख सकते हैं। यह दोनों एक ही प्रकार से अपना काम करते हैं। Homing pigeon candlestick pattern हर प्रकार के बाजार में बड़ी आसानी से बनने वाला candlestick pattern है। चाहे आप भारतीय शेयर बाजार में काम करते हो या कमोडिटी बाजार में या फॉरेक्स बाजार में या और अन्य कोई भी बाजार हो, यह हर प्रकार के बाजार में पाया जाने वाला सबसे आम candlestick pattern में से एक है। जिस दिन यह candlestick pattern chart में बनता है, उसके अगले दिन कई बार भाव अच्छी तेजी के साथ या कहें कि गैप अप ओपन होते हैं। जब ऐसा हो तो यह आपके लिए खरीदी करने का पूर्ण रूप से कंफर्मेशन हो जाता है। Homing pigeon candlestick pattern आपको intraday chart, daily chart, weekly chart और मंथली चार्ट में भी दिखाई दे सकता है। यह candlestick pattern इन सभी चार्ट में बहुत अच्छी तरह से काम करता है। इस candlestick pattern के बनने के बाद बाजार में बायर की पकड़ मजबूत हो जाती है। अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आप इसे 5 मिनट, 15 मिनट और हवरली चार्ट की टाइम फ्रेम में देखिए तो आप इससे अच्छी तरह से मुनाफा कमा सकते हैं। और अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं तो आप इसे डेली चार्ट और वीकली चार्ट की टाइम फ्रेम में देखिए तो आप इससे ज़्यादा अच्छी तरह से मुनाफा कमा सकते हैं। तो दोस्तों, अब आपको पता चल गया होगा कि homing pigeon candlestick pattern कैसे बनता है और इसके बनने से बाजार में क्या प्रभाव पड़ता है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि homing pigeon candlestick pattern कैसे काम करता है। मान लीजिए कि कल चार्ट में homing pigeon candlestick pattern तैयार हो गया था और आज की जो नई कैंडल है वह गैप अप ओपन हो, मतलब कि अच्छी तेजी के साथ खुले, तो आपको बाजार में खरीदी करना है।
या फिर Homing Pigeon candlestick pattern की जो पहली कैंडल है, नई कैंडल का भाव जब तक उसके हाई के ऊपर जाकर बंद नहीं हो जाता तब तक आपको बाजार में खरीदी नहीं करना है। Homing pigeon candlestick pattern में नई कैंडल का भाव Homing Pigeon candlestick pattern की पहली कैंडल के हाई के ऊपर जाकर बंद होना बहुत जरूरी है। अगर ऐसा नहीं होता है तो यह candlestick pattern सही ढंग से काम नहीं करेगा। जब नई कैंडल का भाव Homing Pigeon candlestick pattern की पहली कैंडल के हाई के ऊपर जाकर बंद हो जाए तो आपको बाजार में खरीदी करना है और Homing Pigeon candlestick pattern की जो पहली कैंडल है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। अगर यह candlestick pattern chart के बीच में भी बनता है तो भी हमें इन्हीं नियमों का पालन करना है जो कि हम चार्ट के बॉटम पर करते हैं। Homing pigeon candlestick pattern में कुछ बातें हैं जो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना बहुत जरूरी है। नंबर एक, दूसरी कैंडल पूरी तरह से पहली कैंडल की बॉडी के बीच में ही होना चाहिए। नंबर दो, पहली candle bearish Marubozu candlestick भी हो सकती है। नंबर तीन, खरीदी करने के लिए Homing Pigeon candlestick pattern के बाद नई कैंडल का भाव Homing Pigeon candlestick pattern की पहली कैंडल के हाई के ऊपर जाकर बंद होना बहुत जरूरी है। नंबर चार, दूसरी कैंडल जितनी छोटी होगी Homing Pigeon candlestick pattern उतना ही अच्छी तरह से काम करेगा। तो चलिए अब Homing Pigeon candlestick pattern को हम चार्ट में समझते हैं। आपको लंबी मंदी के बाद चार्ट में Homing Pigeon candlestick pattern दिखाई दे रहा होगा और इसका वॉल्यूम घटते हुए क्रम में है। जैसा कि मैंने आपको बताया है, अगर वॉल्यूम घटते हुए क्रम में हो तो भी Homing Pigeon candlestick pattern अच्छा परिणाम दे देता है।
अब आपको इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि Homing Pigeon के बाद जो नई कैंडल है वह अच्छी तेजी के साथ खुले या कहें कि गैप अप ओपन हो, तो आपको इसमें खरीदी करना है। अब आप इस चार्ट में देखिए, Homing Pigeon candlestick pattern के बाद नई कैंडल गैप अप ओपन हो रही है, तो आपको इसमें खरीदी करना है। या फिर homing pigeon candlestick pattern के बाद जो नई कैंडल है वह Homing Pigeon candlestick pattern की पहली कैंडल के हाई के ऊपर जाकर बंद नहीं हो जाती, तब तक आपको बाजार में खरीदी नहीं करना है। जब भाव Homing Pigeon candlestick pattern की पहली कैंडल के हाई के ऊपर जाकर बंद हो जाए तो आपको बाजार में खरीदी करना है। अब आप इस चार्ट में देखिए, इस चार्ट में Homing pigeon candlestick pattern के बाद पहली कैंडल ही Homing pigeon candlestick pattern की पहली कैंडल के हाई के ऊपर जाकर बंद हो रही है, तो आपको इसमें खरीदी करना है। और खरीदी करने के तुरंत बाद Homing pigeon candlestick pattern की जो पहली कैंडल है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है, क्योंकि स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी होता है। इसके बाद प्रॉफिट बुकिंग के लिए आपको यह देखना है कि जब तक चार्ट में कोई ऐसा सिग्नल न बन जाए जो बाजार का ट्रेंड बदल सकता हो, तब तक आपको प्रॉफिट बुक नहीं करना है। जब आपको कोई ऐसा सिग्नल दिख जाए जो बाजार का ट्रेंड बदल सकता है तो आपको तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, आज आपने Homing Pigeon के विषय में विस्तार से सीखा। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।